उस github.com की जो profile है वो क्यों important है और हम क्या उसकी जरूरत है यह आपको मैं दिखाऊ लेकिन पहले मैं github खोल के अपना account आपको दिखा देता हूं ठीक है यह your profile पर मैंने किया तो यह मेरा account आ गया ठीक है अच्छा अब github जो है वो क्या बला है वो क्या चीज है github.com एक social media platform है just like facebook लेकिन facebook में जो mostly लोग आते हैं वो entertainment के लिए आते हैं आप उसमें जाते हैं अगर आप किसी की birthday है तो आप photo खेंचते हैं उस पर डाल दोते हैं ठीक है आप कहीं travel पर जाते हैं आप आप एक अच्छी सी selfie लेते हैं उगर आप लगा देते हैं ठीक है लोग आते हैं उस पर comments करते हैं उसको like करते हैं तो लेकिन वहाँ पर अगर कोई coding करता है तो वो अपनी coding facebook पर upload नहीं करता और ना ही वहाँ पर कोई coding को देखने आता है कोडिंग देखने वहाँ पर कोई भी भी नहीं आता है यह जो बनाया रहे है नो यह खास तोर पे software developers के लिए social media platform बनाया गया है जहां पर क्या होता है कि जो software developer जब coding करता है जब software बनाता है जाहिर है किसी पर किसम का software बनता है तो उसके लिए किसी लेवल की coding मुझे दरकार होती है क्योंकि computer को अपनी बात समझानी है तो computer के जुबान में आपको उसको लिखना पड़ेगा तो उसको हम कहते है coding या programming तो जब coding लिखा एक software बनाने वाले बंदे ने तो वो उसको यहां शेयर करता है इस जगह पर जो लोग आते हैं वो एक दूसरे का code देखने आता है तो यह यहां पर जिसको code देखना होता है वो भी धराएगा और जिसमें code शेयर करना है वो भी धराएगा वो facebook पर नहीं जाएगा अच्छा अब यहां पर code शेयर लोग जो करते हैं वो क्यों करते हैं और जो देखने आते हैं वो क्यों क्यों देखने आते हैं जी यह collaboration के लिए होता और मैंने का क्या जिए एक पेज़ गैलरी कहा वह आप बना दे एक बने को मैंने एकसेस दे दिया, वह क्या करेका, इसका backward filled बना सकते यहां पर लोग क्या करते हैं? क्लाबरिशन करते हैं एक बंदेन एक पेज़ बनाती बंदा जो बड़ी करती है कि 10 लोग 15 लोग 20 लोग एक ही टीम में काम करते हैं ठीक एक बड़े प्रोजेक्ट पर काम करते हैं तो उस वो बगेर GitHub के न उस पर collaboration पॉसिबल नहीं है वरना अधरवाइस क्या करेगा बंदा USB में एक दूसरे को को कोड़ करेगा फिर उस कोड़ को आपस में मिलाना मर्ज करना इस इस तरह यह काम होगा तो तो GitHub अब कोई भी गोरा आपको काम देगा ना जब आफ फ्री लांसिंग में या किसी कंपनी में आप जाके जॉब करेंगे तो वो कोई एक्जिस्टिंग चलतावा प्रोजेक्ट है जब आप उसकी उपर लगेंगे उस प्रोजेक्ट की उपर तो वो आपको ना GitHub.com पे वो बोलेगा तो ये उसके दर्जी होने पर सवालिया निशान है कि अगर उसको सिलाई मशीन चलानी नहीं आती है तो वो दर्जी कैसे है पर तो इसी तरह अगर किसी को गिट और GitHub नहीं आता है तो उसके software developer होने पर ये सवालिया निशान है क्यूंकि सारा काम होता ही GitHub के उपर है सही है code क जो collaboration होती है वो सारी GitHub के उपर होती है कोई आप freelance पर कोई काम पकड़ेंगे कोई project पकड़ेंगे बावजूर इसके कि आप from scratch बना रहा है तो वो client आप से बोलेगा कि मुझे आपने जो code डेलिवर करना है na coding जो मुझे आपने भेजनी है वो GitHub के जरीए भेजनी है वो मुझे यूएसबी में जिप करके मुझे नहीं चाहिए ठीक है तो यह बहुत important है तो इसलिए हम पहले दिन इस पर अपना हाथ सीधा कर लेते हैं और throughout the course जितने भी हम task बनाएंगे तो वो सारा task यहां पर मुझे submit करवाया करेंगे ठीक है अच्छा जैसे कि आप देखें यह मैंने जो coding जितनी यहां पर एक चार्ट बना वा पूरा रहा है अब जितनी भी मैंने coding किये नहीं यहां पर आप देखें यह बता रहा है कि मंडे 7 अगस्त को जो है न मैंने 6 contribution की यह नहीं 6 दखा कुछ डाला है इसके ओपर मैंने 6 post डालिए आप समझे लो facebook की जुबान में अगर मैं तो 10 साल से programming कर रहा हूं तो इसका क्या सबूत है कोई सबूत है नौकरी तो मैंने कभी की नहीं है जॉब करता कहीं तो इसका कोई होता है और वह भी दो नंबर बन जाता है क्योंकि मैंने छोड़ी सी company register की वियो सारे दोस्त कहते हैं कि मुझे लेटर चाहिए मुझे ले अब किसी भी रेंडम कंपनी के नाम से कोई लेटर बनाना कोई मुझेल काम है तो वह तो उसकी कोई credibility नहीं है उस letter की अब वह उस letter क्या करता रहा है अंदर उस company में तो वह तो नहीं पता उस लिखा होता है कि छे महीने हमारे पास था क्या करता रहा है यह नहीं लिखा होता यह जादा से जादा यह लिखा होगा अच्छा यह वैब development के किसी शोवे में यह था छे महीने हमारे पास था तो उसकी तो कोई value नहीं होती है ना तो लेकिन यह ultimate credential है अब आप देखें यह Tuesday September 4 2018 को मैंने 13 contribution की है वो क्या किया है मैंने वो देखें यहा पर आ रहा है dialogue flow v2 actions on google पर कुछ कर रहा था मैं एक request करके library request inzi अपने नाम से library बना रहा था ठीक है दो कमिट मैंने इस पर किये 11 कमिट इस पर किये ठीक है फिर उसके बद अगस्त के अंदर मैंने total 40 commit किये 40 post किये मैंने पूरे अगस्त के महीने किये मैं ठीक है 2018 मैं 9 repositories में किये कौन सी थी express पढ़ कर रहा था 2018 में MQTT पर कुछ काम किया मैंने OAuth को कोई example बना रहा था Dialogflow V2 पर कुछ काम कर रहा था अब यह Dialogflow V2 मैं क्या कर रहा था यह आप जाके अंदर देख भी सकते हैं यह आ गया वो पूरा code आ गया यह function आ गया यह source आ गया और यह actual अंदर की TypeScript की file यह code मैंने लिख कि आपका पूरा-पूरा code वो public है और कोई भी इसको जा कि आपकी profile के उपर देख सकता है तो फिर उसमें वो आपका वो इतना ultimate credential है उसको को जुटला नहीं सकता या तो अगर यह हो ना कि मैंने आज से शायद 2018 में मैंने यह प्लैन किया हो पहले से ही कि हर 2023 में जाके ना मैं क्लास पढ़ाऊंगा तो उनको मैं दिखाऊंगा यह तो हो नहीं सकता क्योंके future तो किसी को मुझे क्या पता था मुझे तो जिस दिन यह आना था उससे तीन-चार दिन पहले तक भी नहीं पता था कि यह मने आना है गजाल भई ने मुझे एन मोमेंट पर फोन किया कि कल शा तो मुझे तो मुझे तो दो तीन दिन पहले तक नहीं पता था मुझे तीन-चार साल पहले कहां से पता होता तो यह ultimate credential है इसी तरह throughout the course जो हम छोटे-छोटे टास्क बनाएंगे वह आप इसमें सब्मिट करेंगे और आज से 6 महीने बाद 6 महीने का क्योंके आपका यह कोर्स होगा इंशाला तो आज से 6 महीने बाद जब यह कोर्स आप कंप्लीट करेंगे तो आपके पास यहां पर सौ से ज्यादा टास्क होने चाहिए और चलते वे टास्क होने चाहिए उसका code भी यहां पर मौझूद होगा वो चलता भी यहां पर दिख रहा होगा तो आप जब कह इसरा बात ही है कि वो तो GitHub के बगएर वैसे भी developer developer नहीं कहला सकता तो यह reason है हमने इसको जेना सबसे पहले explore करना है अच्छा क्या है जी यह GitHub repositories के section में मैं आ जाता हूँ मैंने क्या किया है मैंने यह overview को change करके repositories के section पे लाके click कर दिया ठीक है 352 repositories पहले से जो बनी वी है व इस पे मैं click करूँगा इस green button पे तो यह create new repository का एक form खुल जाएगा अच्छा repository को आप इस तरह समझे कि एक folder है यह repository को आप इस तरह समझे कि एक folder आपने बना गिया है और इस folder के अंदर हम तमाम की तमाम जो coding करेंगे वह हम ultimately इस folder के अंदर डाल रहे होंगे अच्छा इस folder का मैं नाम क्या रखा जाए ठीक है नाम मेरा ख्याल है कि हम सिमिलर नाम रखते हैं यह वाला ही नाम रखके ना इसमें section c में लिख देता हूं साथ में create किया मैं और यह मैंने इसमें लगा दिया section c ठीक है same नाम रख दिया मैंने जो उनकी repository है वही आपकी है just section का फर्ग कर दि उसमें dashes आया है बाकी की कोई भी setting मैंने change नहीं करनी है और मैंने क्या करना है उसको create repository का button press कर देना है ठीक है यह हमारी एक empty repository बनके तयार हो गई है ठीक है जी अच्छा अब इस repository के अंदर कुछ नीचे instructions लिखी वी है कि इस repository के साथ करना क्या है लेकिन यह instruction ज़रा मुश् अफान करके यह instruction बताता हूँ ठीक है अचा यहाँ पको एक URL नजर आ रहा है इस URL को आपने क्या कर ले나 है Copy कर ले अच्छा यह URL दो तरह की होते है यह अगर आप एसे सेच पे click करेंगे तो यह मुश्य वरा जागए तो बाइदिफाल्ट जो HTTP भा हैना वही वाले URL आपने क क्या करना है कॉपी करना है ठीक है इसको अपने कॉपी करने के बाद आप अपनी मशीन में आएंगे और आप अपनी मशीन में आके क्या करेंगे आप टर्मिनल खोलेंगे ठीक है अच्छा टर्मिनल विंडोस के अंदर इसको कहते हैं कमांड प्रॉंट ठीक है विंडोस के अं Mac के उपर अगर आप हैं तो उसके अंदर Terminal इसी को बोलते हैं एक ही चीज़ के दो नाम है कोई फर्व नहीं है अच्छा आप चलाएंगे यहां पर Command, Git, Clone और वो URL यहां पर पेस्ट करेंगे असान Command है मुश्किल तो नहीं है Git, Space, Clone, Space और फिर वो URL अच्छा यह Command चलाते ही आपके पस आएगा Error वो क्या Error आएगा वो मैं बताता हूँ लेकिन पहले मैं इस Command को चला देता हूँ मेरे पास कोई Error नहीं है लेकिन आपके पास इस Command को चलाते ही Error आएगा और वो Error क्या बोल रहा होगा वो कह रहा होगा कि Git is not recognized as internal or external command इसका मतलब है कि Git आपके पास install नहीं है एक तो GitHub था वो तो Cloud है जहां पे आपने account create किये वो तो एक social media है Git is a tool Git is not a social यह tool है जो आपकी machine में install होता है GitHub जो है वो इसका social media है ठीक है ना तो यह Git और GitHub they are two different things Git is a tool जो आपकी machine में install हो जाता है और GitHub एक social media platform है जहां पे आप अपनी Git को share करते हैं जो आप Git बनाते हैं अपनी machine में उसको आप share करते हैं तो यह अब install होगा कैसे इसको install करने के लिए मैं वापस जाओंगा गूगल पे और गूगल पे जाके लिखोंगा मैं Git अच्छा अब की बार मैं लिख रहा हूँ सिर्फ Git Git अब नहीं लिखा मैंने ठीक है सिर्फ Git लिखा मैंने और Git लिखने से क्या हुआ मेरे पास यह जो सबसे पहला result आ गया है इसका URL आप देखें Git SCM करके यह URL आपको दिख रहा है ठीक है ना इस website के अंदर आपने चले जाना है मैं इस website के उपर click करके इसके अंदर चला गया जैसी मैं इस website के अंदर जाता हूँ तो मेरे पास यहां पर क्या option आ रहा है इस जगवा पर Download for Mac क्योंकि मैं इस वक्त Mac मशीन पर हूँ तो इसलिए Download for Mac दिखा रहा है इस button पर click करेंगे आप आपके पास यह Download for Windows यह Download for Linux आ रहा होगा इस button पर click करेंगे आपके पास यह .x file एक download हो जाएगी Windows के उपर उसमें double click करके उसको चलाएंगे next next करेंगे वो install हो जाएगा अच्छा इसको install करते हुए बहुत सारे सवलात आप से पूछ रहा होगा उन में से कोई भी configuration आपने change नहीं करनी है जो default setting है उसी पर आपने इसको install करना है जब double click करेंगे और next next करेंगे वो चल जाएगा install हो जाएगा अच्छा जैसे ही वो install हो जाएगा तो आप वापिस terminal पर आके अब आप जब बोलेंगे git-version या git की कोई भी command आप चलाएगे तो आप आपको error नहीं देगा यह बलके क्या बोलेगा जैसे मैंने git का वर्जन चेक किया तो इसने मुझे वर्जन बता दिया सम टाइम क्या होता है कि git को install करने के बाद Windows में खास तोर पर यह रहता है कि sometime git install आप कर लेते हैं फिर भी यहाँ पर शो नहीं करता है फिर भी यहाँ पर वो बोलता है कि not recognize internal or external command तो ऐसी सूरत में आप क्या करेंगे git install करने के बाद अपने computer को अब restart करेंगे ठीक है तो hopefully उससे यह issue आपका resolve हो जाएगा अच्छा तो अब आपकी machine में git आ चुका है अब आप यह command चलाएंगे न जब git clone और यह पूरा URL वाला तो इसका behavior बिलकुल वैसा ही होगा जैसा मेरे पास है क्या इसने कहा cloning into और यह एक नाम लिखा मेरे repository के अच्छा तो यह जब git clone की command सही तरह अगर चल जाती है तो सही तरह चलने के बाद क्या होगा कि आपकी machine में एक folder बनके आ जाएगा इसी नाम से अच्छा मैंने यह गलत जगा चला दिये वैसे command मैंने cd करके पहले desktop पे आना था क्योंके मैं जब terminal खुलता है by default तो यह desktop पे नहीं होता है तो यह मैंने desktop पे आना था तो मैं desktop पे आ जाता हूँ और मैं again यह command चलाता हूँ दुबारा ठीक है अच्छा यह पुरानी command कैसे मैं वापस ला रहा हूँ arrow up का button दबा रहा हूँ तो पुरानी command वापस आती है history बनती है ठीक है तीनों operating system में यह support होता है तो मैं यह git clone यह दुबारा चलाता हूँ enter करता हूँ अपकी बार मैं इस वक्ट desktop के उपर खड़ा हूँ तो desktop के उपर आप देखें यह बन के आ गया folder ठीक है जिस नाम से repository मैंने github.com पर बनाई थी यह वही repository उठकर पूरी की पूरी यहां पर आ गई है ठीक है अच्छा इसको लेकिन हम यह तो folder है ना इसको repository क्यों कह रहे हैं इसको हम repository ही कहा करेंगे यह कोई arm folder नहीं है यह git की repository है ठीक है अच्छा अब वो कौन सी ऐसी चीज है जो एक arm folder को github की repository बना देती है वो कौन सी चीज है जो इसको open करके हम उस चीज को देखते हैं जरा अब आप देखें यह folder जो मैंने इस वक ओपन किया है यह इस वक खाली है अब आप देखें अगर यह मैं इस folder में जाता हूं तो यह कुछ आ रहा है इस में जा रहा हूं तो तो भी कुछ आता है यहां जाता हूं तो यह खाली आता है क्योंकि अभी जो मैंने repository क्लोन किया है वो repository by default खाली है वो अभी अभी बनाई गई repository है वो एक खाली repository है अच्छा जब यहां पर मैं hidden files को show करता हूं न यहां पर मुझे .git करके छोटी सी चीज यह नदर आ जाती है यह वो छोटा सा git का यह छोटा सा git है वो जो इस एक आम folder को repository बना देता है अच्छा इस git के folder के अंदर बहुत कुछ है लेकिन इसको आपने कभी भी छेड़ना नहीं है इस git के folder को नहीं आपने ओपन करना है नहीं आपने इसमें कोई changes करनी है और नहीं आपने इसको delete करना है क्यों कि इसको जो है ना git खुद manage कर रहा होता है ठीक है इसको इसाथ क्या करना है वो git को खुद पता है और वो systematically खुद से system कर रहा होता है आपको इसमें कोई हाथ से changes नहीं करनी है अगर आप इसको changes करेंगे इसके अंदर तो वो फिर error आते रहेंगे आपके बस उसकी वज़े से अल्टिमेटली आपको एक नई repository शायद बनानी पड़े अच्छा तो इसको मैं वापिस क्या कर देता हूं hidden file को वापिस गायब कर देता हूं ठीक है मैंने shortcut से hidden file शो की दी आपके विंडोस के नदर view में जाके show hidden file का एक option आ रहा होते है अच्छा ये बात समझ आ गई सब लो के अपने पास लेकर आ गया है तो ये तीन step मेरे हो गया है अच्छा अब चौथे step में मैंने क्या करना है इसके अंदर जाहिर है मुझे कुछ ना कुछ coding करनी है कुछ ना कुछ file बनानी है ठीक है तो file वैसे तो मैं right click करके भी file यहां पर बना सकता हूं लेकिन मैं right click करके न होना चाहिए मेरे पस ठीक है तो मैं सबसे पहले एक text editor अपने पास install कर लोंगा जिसका नाम है vs code ठीक है vs code लिखके मैंने google पे enter किया तो मेरे पास आप देखें ये वाली न एक website आगए ठीक है visual studio code अच्छा इसके अंदर मैं चला जाता हूं अच्छा visual studio और visual studio code यह दो अलग अलग software है आपने कौन सा करना है visual studio code ठीक है यहाँ पर देखें मेरे पास आ रहा है download for mac universal आपके पास यह आएगा download for windows ठीक है अगर ना आया तो उसको आप open करके यह windows के लिए 2 आ रहा है जिस configuration पर वो है डिफॉल्ट configuration पर उसको install करना है next next करेंगे install हो जाएगा that's it once यह install हो जाता है तो उसके बाद आप क्या करेंगे उसके बाद वापिस आगया मैं अपने folder में मैं वापिस टर्मिनल पर किस पर खड़ावा हूं desktop पर खड़ावा हूं इस बाद अच्छा desktop पर जो मेरी repository है मैं उसके अंदर चला जाओंगा कैसे जाओंगा मैं CD करके और उस repository का नाम लिखूंगा मेरी repository का नाम जो था वो यह नाम है तो मैं यह आपर लिखूंगा P.E.S. ठीक है पूरा नाम हाथ से लिखने की जरूतनी है मैं शुरूरू के मैंने 2-3 character लिखे P.E.S. ल लिखेंगे शुरू का उसके बड़ तबाएंगे तो यह auto complete कर देगा उसको अच्छा जी तो मैं आगया किसमे repository के folder के अंदर आगया अच्छा इसको हम folder नहीं बोलेंगे इसको हम repository ही बोला करेंगे ठीक है अच्छा यह वीडियो बगर बनाने की जरूरत नहीं है मैं आपको प्रोवाइट कर दूंगा वीडियो ना कोई मसला नहीं है ठीक है आपके हाथ में भलावाजा दर्द हो गया ऐसे करेंगे तो यह इंतजाम इसका किया हुआ है मैंने मसला नहीं ठीक है और बलके यह के यह जो पूरा जो पूरा कोर्स आप यहां पर पढ़ेंगे ने कोर्स मैंने कई दफा पहले पढ़ाया है तो उसकी भी रिकॉर्डिंग मौजूद है तो आप अगर मिसाल के तौर पर इस क्लास में जो चीज़ें पढ़ाई जा रही है आप आगे पढ़ना चाहते है तो उसके लिए भी आपके पास इंतजाम मौजूद है तो जितने भी आपके यानि आपके जो सोच सकते हैं आप वो मैंने किया हुए इंशालला और भी सजेशन होगी आपकी तो वह भी हम कर देंगे तो इस मैं रेपाउजिट्री के अंदर आ गया इस वक्ता अब रेपाउजिट्री के अंदर आके मैंने क्या करना है मैंने लिखना है code space dot यह जो मैं वी एस code सही तरह इंस्टॉल नहीं हुआ सम टाइम यह होता है वी एस code को भी इंस्टॉल करने के बाद आपको अपनी मशीन को रिस्टार्ट करना होता है फिर यह यहां पर मिलना शुरू होता है ठीक है Windows के अंदर यह issue mainly आ रहा होता है अच्छा तो यहां पर code space dot लिखते ही क्या होगा यह VS code open हो जाएगा अच्छा VS code open हो जाएगा और इसके अंदर यह उस folder के साथ उस repository के साथ open हुए है उसका मुझे कैसे बता लगेगा यहां पर नाम लिखा वारा होगा ठीक है यहां पर नाम उसका लिखा वारा है अच्छा यहां पर इस वक्त कोई file मौजूद नहीं है अब मैं क्या करूँगा मैं नई file यहां पर create करूँगा नई file का मैं create करने वे नाम रख देता हूं कि जी hello.txt कोई भी नाम रख सकता था मैं लेकिन मैंने hello.txt रखा है अभी simple नाम रखा है यह file बन गई इसके अंदर मैं कुछ text अच्छा अभी तो coding हमने सीखी नह रहेंगे तो यह coding वाली file हम इंशालला फिर create करेंगे तो अभी इसको text file के साथ test करता है मैंने लिखा यह भाई this is my first file in git repo सही है अच्छा अगर मैं save का button नहीं दबाऊंगा तो देखो यह goal सा बना रहा है यह इसका मतलब होता है file यह save नहीं है तो आप जैसी control s दबाएंगे यह goal वा लगाया बजाएगा ठीके ना इसका मतलब है कि अब यह file save हो चुकी है तो आपने make sure करना है कि यह file आपकी save है उसके बाद ही आपने आगे की commands चलानी है अच्छा जी तो अभी तक हमने क्या कर लिया github.com पे एक नई repository बनाई उसको अपनी machine में clone करके लेकर आया और उसके अंदर एक नई file create कर दी उसके अंदर अब हमने आखरी काम यह करना है कि यह जो नई file create हो गई है मेरी repository के इंदर इस पूरी repository को वापिस मैंने github.com पे भेजना है ठीक है तो अब यह काम करने के लिए मैं वापिस आ जा आएंगे काम नहीं करेगी कोई ना कोई error देगी अच्छा अब इसके अंदर मैंने इसको clear पहले तो कर लेता हूँ मैं clear करके सारी मैंने यह जो पहले की लिखी वी चीज़ें थी सबको remove कर दिया अच्छा अब यहां पर मैं जो command चला रहा हूँना वो तीन command है जिसके जरीय commit-m और कोई एक message आपका सही है मैंने कहा कि जी this is my first commit ठीक है यह command जैसे ही अभी मैंने एंटर नहीं किया जैसे ही एंटर करूंगा ना इसको मैं तो मेरे पास तो यह सही चलेगी लेकिन आपके पास आजाएगा एक और error इसको एंटर किया मैंने मेरे पास कोई error नहीं आया ब आपने code भी उसमें लिखा हूँ है आपके पास एक error आजाएगा वह error क्या होगा वह कहेगा कि आपका email सेट नहीं है ठीक है आपका email क्या है सेट नहीं है वह किस तरह का error दिखने में उसकी में शकल भी आपको दिखा दो इसकी अगर मैं आप शकल दिखा सकूँ आपको इस तरह से कुछ error वह आपके पास आ रहा होगा ठीक है यह आपसे कहेगा कि please tell me who you are और फिर आपसे यह क्या कह रहा है कहेगा कि run these two commands यह दो command इसने बताई है git config minus minus global user dot email यह पूरी command आपना यह एक दफा में एक command चलाएंगे उसके बाद इसके नीचे वाली command आप दूसरी दफा में चलाएंगे यह दो line आपने बारी बारी चलानी ह और यह जो double quotation के अंदर इसने your add the red example लिखा वा है इसमें आपने अपनी वो email लिखनी है जिससे आपने github की उपर sign up किया है ठीक है वो अच्छा उसके नीचे जो है git config minus minus global user dot name और उसके बाद यह your name की जगह आपने अपना full name लिखना है जो आप आपके NIC के उपर जो है जो फुल नेम जो legal name है वो यहां पर लिखना है ठीक है professional जो name होता है ठीक है इसमें nickname वगरह कोशिश करें कि आप ना लिखेंगे तो यह दो command चलाने के बाद क्या होगा फिर आपके पास यह commit वाली command उसके बाद ही काम करेगी अगर आपने commit चलाया error आगया वह वाला फिर आप name के commit तो आप सब कुछ कर चुके हैं कुछ ऐसी चीज़ है नहीं जिसको मैं commit तो एक command हमने क्या देखी git add और dot number दो git commit minus m और message तीसरा है git push यह तीन command मैं यह आप लिख दी अच्छा यह तीन command लिखते ही क्या हो जाएगा जो भी changes मैंने अपने repository में की थी local repository में मेरे machine के अंदर github.com पर push हो जाएगी जाएगे ठीक है अच्छा कैसे दिखेंगे इसको आ जाते हैं जी हम github.com के उपर यह यह थी वो repository जो हमने अभी बनाई है इसको मैं refresh करता हूं ठीक है refresh करते ही क्या हो गया यहाँ पर वो मुझे hello.txt file show हो गई है ठीक है इसके अंदर जाओंगा मैं अब मैंने मिसाल के तौर पे मुझे मजीद कोई changes करनी है यह एक scenario बता रहा हूं आपके जैसे मैं website बना रहा हूं तो मैंने जी आज सुबह उठा मैं मैंने एक repository नई repository create की github.com पे clone किया उसके अंदर website शुरू की बनाना और उसमें मैंने about का page बना लिया about का page बनाने के बा सुबहले निए मैं रात होगई अगले दिन मैं दोबारा उठा अब मैंने अग्ला page बनाना है यानु कि गैलरी का मैंने page बनाना थैसमें तो अब मैं क्या करूंगा इसको clone को क्लोन हो चुक है में मेरे आड़वेरी इसी में ही changes करूंगा मैं मजीद changes तो मैं क्या करता हूं इसके अंदर आके वो तमाम commands लिख देता हूं जो मैंने आपको बताई है ना वो तमाम commands इसके अंदर मैं लिख देता हूं अच्छा क्या है जी number one git नहीं सबसे पहले तो git clone किया है आपने clone करने के लिए और उसके बाद यहां पर यूरल ठीक है ऐसे यूरल को आप यहां पर यूरल में डबल कोटेशन में से लगानी की ज़रूद नहीं है यूर रैपो यूरल ऐसे हो अच्छा अगली command क्या करनी है मैंने सीडी करके सही है रेपोजिटरी के फोल्डर में जाना है ठीक है रैपो फोल्डर इसमें चला जाना है अच्छा यह मेरा clone यहां पर complete हो गया है अच्छा उसके बाद क्या करना है मैंने make create some new files maybe create some new files create a new file actually एक file अब बनाए तो भी good enough है create a new file आपने कर दिया अब आपने जो मजीद तीन कमांड से लानी है इसको वापस भेजने की लिए वो कमांड कौन सी है git add dot git commit minus m your message ठीक है जी git push अच्छा जब पहली कमांड आप सलाएंगे तो उसके लिए git का install होना जरूरी है और जब आप यह commit वाली command सलाएंगे तो आपके बस error आएगा कि आपका email और name साइट नहीं है वो मैं आपको बता चुका हूँ अब वो पूरी command लिखी भी आती है आपके error के message में ठीक है तो इसके अंदर कोई शक तो नहीं है कोई मसला तो नहीं है कोई problem तो नहीं है यह हो जाएगा अच्छा अब मैंने क्या कर दी है एक नई changes कर दी है अब मैंने इन changes को भी दुबारा github में बेजना है तो मैं क्या करूंगा वही दोनों तीनों command मैंने clear किया इसको clear just इसलिए कर रहा हूं ता कि projector पर आपको अच्छी तरह नजर है यहाँ पर वही तीन command दोबारा git add dot git commit minus m और यह मेरा message मैंने का this is my second commit enter साही है git add git commit और git push git push enter किया तो इसने बोला कि जी वो सारी चीज़े मैंने भेज दी है वापस आके मैं इसको यहाँ पर refresh करता हूं तो आप देखें यहाँ पर क्या हो चुकी है अब यहाँ पर दो commit हो चुकी है जो पहले एक commit थी अब दो हो चुकी है मैं hello dot text के अंदर जाता हूं तो यहाँ प अब commit how often should you commit कितनी जल्दी जल्दी आपने commit करना है क्या हर दो लाइन लिखने के बाद commit करूं नहीं ऐसा नहीं है आम तोर पे practice ही होती है developers की कि जब वो एक functionality complete कर लेते हैं तो वो एक commit बनाते हैं जैसे मैंने मिसाल दी थी website बनाने की कि अगर मैं website बना रहा हूं मैं about का page मैं नहीं पूरा कर लिया मुकंबल कर लिया तो मैं उसको एक commit बना दूँगा फिर इसी तरह मैं अगला page बनाओंगा तो उसको एक commit बना दूगा तो गोई है के एक feature आप जब add करेंगे अपने software के अंदर तो उसकी commit बना दोते हैं अच्छा commit बनाने की वजह से क्या होता है कि आप जो commit करते जाते हैं उसको message भी लिखते जा रहे हैं commit को एक नाम देते जा रहे हैं तो उसमें history में पीछे भी आ सकते हैं commit by commit मिसाल के दौर पर मैंने total 200 commit कर दिये है ना मैंने 2-3 हफते काम किया total 200 commits मैंने कर दिये अब मैं अगर चाहता हूं ना कि commit number 1 पे मेरा code जो था व total 2 commit है यहां पर निशान भी बनावा है history में पीछे जाने वाला time और back बनाव है commit के उपर मैंने click किया मुझे list दिखा देगा यह मेरी 2 commit है अच्छा commit number 1 जो था उसमें first commit था commit number 2 में यह था तो मैं first commit में जाके देखना चाहता हूं अगर के मेरा code यहां पर कैसा था तो इसके एक line लिखी हुई ठीक है यह just मैंने आपको समझाने के लिए बता है इस पर भी ज्यादा गौर करने की जरूतनी है गौर आपका जो main काम अभी आपने करना है वो क्या करना है github.com पे एक नई repository बनानी है और उसको clone करना है उसमें कुछ changes करके वापिस github.com पे push करना है ठ ख्यादय के आपके बस अभी है एक घंटे का time है पूरा आपके बस छ्यवजे आपकी class ख्यास खबम हुती है नए तो एक घंटा आपके पास है पूरा मौझूद तो आप सब लोगों ने अभी ही ये काम करना है हो जाएगा आराम से अच्छा जितनी मैंने बात बताई इसमें किसी का कोई सवाल है तो मुझसे पूछ सकता है भी ना इमेल किनेक्ट करते हैं वो तो आप आजाएगा ना जब अरर आएगा ना आपके बस वो ये था वो ये पूरी कमांड ऐसे वो लिखी भी खुद ही आजागी अरर के मैसेज में ठीक है ना अच्छा अब ये जो मेरी रेपाउजिट्री है ये पब्लिक रेपाउजिट्री है यहां पर क्योंके मैंने कमांड लिख दी है ना आपके लिए कमांड बने आपके लिए लिखी है ताकि आप इसको क्या कर सके आप यहां पर आगे इसको देख सके तो इस रेपाउजिट्री तक आपने कैसे पहुँचना है ये भी मैं आपको समझा देता हूं आप गूगल साथ में लखनेंगे तो जैसे ही आप लिख तो यह अधरी प्रॉफाइल अप के सामने आ जाएगे अच्ठा शके बाद आप जाएंगे यहां पर यहां पर यह फाई मौझूद है ठीक है hello.txt के अंदर ये फाइल मैंने बना दी है इसमें वो सारी instructions लिखी हुई है जिसको आपने follow करना है ठीक है अगर command आप भूल जाएं तो यहां से आपने देखना है ठीक है जी और किसी का कोई सवाल तो नहीं है चलें इसको आप शुरू करें और जिस जिसका होता जाए ना तो मुझे यह URL अपनी repository का जो यह वाले URL ना इसको copy करके WhatsApp के ग्रुप के अंदर बेज़ें ठीक है जिसका होता जाए चलें शुरू हो जाएं सब लोग